Good morning students. आज हम आपको पढ़ाएंगे class 3rd Unit-7 का चैप्टर जिसका नाम है Little Tiger Big Tiger. बच्चों, इस कहानी के ज़रिए से राइटर ने आपको ये बताने की कोशिश की है कि ये समय होता है और समय के साथ-साथ ही सारी चीज़ें परफॉर्म होती हैं। कैसे एक छोटी चीज़ समय जैसे जैसे गुजरता है वो पावरफुल वन में कन्वर्ट हो जाती है। अगर कोई चीज़ छोटी सी है वो पावरफुल बनना चाहती है तो उसे पावरफुल बनने के लिए समय का इंतज़ार करना पड़ेगा। और इस कहानी में भी ये बताया गया है कि कैसे एक छोटे से शेर का बच्चा, टाइगर का बच्चा, उससे कोई भी नहीं डरता है, जंगल का कोई जानवर नहीं डरता है। वो अपनी दहाड़ से बिल्कुल वैसे परफॉर्म करना चाहता है जैसे उसकी माँ करती है। कैसे एक दूसरा टाइगर उस पर अटैक करता है और वो अपनी जान बचा कर भागता है, लेकिन जब वो बड़ा हो जाता है तो जंगल के सारे जानवर उससे दूर भागते हैं, वो पावरफुल बन जाता है। तो ये सब सारा काम समय के साथ साथ होता है। शुरुआत करते हैं बच्चों को आपकी कहानी। देखें, Little Tiger Big Tiger, छोटा टाइगर और Big Tiger. क्या होता है, एक बार की बात है, there was a mother tiger and her small tiger cub. एक बार की बात है, एक माँ टाइगर थी और उसका एक छोटा बेटा था, कब टाइगर था। कब मानी होता है शेर का बच्चा। They lived near a river in a shady jungle. वो एक बहुत ही घने जंगल में रहते थे और ये जंगल जो था एक नदी के किनारे था। When the sky was dark, जब रात में बहुत अंधेरा हो जाता था, the mother tiger hunted for deer and pig. तो ये जो मदर टाइगर थी वो हिरन का शिकार करती थी या सुअर का शिकार करती थी। The tiger cub stayed close by his mother side. अभी जो टाइगर कब था वो हमेशा अपनी माँ के साइड में रहता था, क्योंकि वो जानता था दूसरे जंगली जानवर उस पर अटैक कर सकते हैं, उसे मार सकते हैं, तो वो अपनी माँ के प्रोटेक्शन में हमेशा रहता था। When the langur monkey, देखो यहाँ पे एक लंगूर मंकी है, शाहर जब उसकी माँ को देख लेती थी, He called a loud harsh call. तो वो जो लंगूर था, लंगूर बंदर था, वो ज़ोर ज़ोर से चीखता था, बोलता था, वॉच आउट, देखो, अ टाइगर is coming. तो वो लंगूर मंकी ज़ोर ज़ोर से बोलता था, सावधान हो जाओ, सावधान हो जाओ, देखो देखो एक टाइगर आ रहा है। फिर इस लंगूर मंकी की आवाज़ सुनकर, ये जो लंगूर मंकी था उसकी आवाज़ सुनकर क्या होता था, द सांभर डियर बिलोड। बिलोड का मतलब होता है गुस्से से बोलना या चौकन्ने हो जाना। तो जो सांभर नाम के डियर होते थे वो चौकन्ने हो जाते थे या फिर वहाँ से भाग जाते थे। द कक्कड़ डियर बार्कड, और जो कक्कड़ डियर थे वो भी बोलना शुरू कर देते थे। And sometimes the game got away. इस तरह से ये जो हंटिंग गेम था वो ख़त्म हो जाता था कि इसको कोई पकड़ में नहीं आता था, वो सारे जानवर भाग जाते थे। तो ये बेचारी भूखी रह जाती थी। She hunted then for jungle fowl. तो ये क्या करती थी, जो जंगल की जो चिड़ियाँ थी उनको पकड़ती थी, जैसे बत्तख हो गई, तीतर हो गया और दूसरी चिड़ियाँ हो गई, उनको पकड़ती थी। For pheasant and for fog frog, pheasant नाम की चिड़ियाँ होती हैं वो पकड़ती थी या मेढक पकड़ती थी, क्योंकि बड़े जानवर तो भाग जाते थे। और went to the river for fish, या फिर ये जो मदर टाइगर थी वो फिश पकड़ने के लिए नदी की तरफ चली जाती थी। But she did not hunt every night. अब इसमें यह कह रहा है कि हर रात ये शिकार नहीं करती थी। जब रात बहुत अंधेरी होती थी तो शिकार करती थी। जब चंद्रमा खूब रोशनी देता था तो ये आराम करती थी, तो नहीं जाती थी, क्योंकि उसे पता था कि चंद्रमा की रोशनी में जानवर मुझे देख लेंगे और भाग जाएंगे, तो बेकार था, यूजलेस था। If the moon was bright, अगर चंद्रमा खूब तेज चमकता था, the mother tiger lay down, mother tiger late जाती थी, and waited for the dawn, और सुबह तक का इंतज़ार करती थी। She twitched the tip of her tail, और वो अपनी जो पूंछ थी उसकी जो टिप थी उसको मोड़ देती थी। And the tiger cub pounced on her tail again and again. और ये छोटा सा जो कब था वो अपनी माँ की पूंछ पर बार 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 झपटता रहता था, पाउंस करता रहता था।
If he went too far away, अगर ये कहीं दूर चला जाता था, the mother tiger called him with a low quiet grunt. तो जो मदर टाइगर थी वो अपने कब को गुर्रा कर उसे शांति से बुला लेती थी, गुर्र गुर्र करती थी। The tiger cub came back, और जो टाइगर कब था वो वापस आ जाता था। But he did not like to stay near his mother in the jungle at night. लेकिन ये टाइगर जो कब था वो अपनी माँ के पास रात में जंगल में रुकना नहीं चाहता था। One night the mother tiger was tired and close her eyes. एक रात की बात है, जो मदर टाइगर थी उसे झपकी आ रही थी, नींद आ रही थी, क्योंकि वो बहुत थक चुकी थी। The tiger cub saw a tiny frog. तभी इस टाइगर कब को एक छोटा सा मेढक दिखाई दिया। देखो ये मेढक दिख रहा है, हॉपिंग अलॉन्ग द ग्राउंड, जो ज़मीन पर फुदक रहा था, ऐसे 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 फुदक रहा था। मेढक उछल उछल के चलता है ना। द टाइगर कब पाउंस्ड, तो टाइगर कब ने उस पर झपट्टा मारा। But the frog hopped away, लेकिन जो फ्रॉग था वो कूद कर भाग गया। ही चेज द फ्रॉग, अब उसने उस फ्रॉग का क्या किया, पीछा किया। And turn to show, he chase the frog and caught it, और इसे क्या कर लिया, पकड़ लिया। इसने इसको पकड़ दिया, इस फ्रॉग को पकड़ दिया। And turn to show his mother, और उस वो मुड़ा इस फ्रॉग को अपनी माँ को दिखाने के लिए। But she was not in sight, लेकिन उसे अपनी माँ दिखाई नहीं दी। Instead he saw a tiger, और अपनी माँ की जगह पर उसे एक बड़ा सा टाइगर दिखाई दिया। बिगर देन हिज मदर, और ये वाला जो टाइगर था उसकी माँ से बड़ा था। Near him in the jungle, और वो जो टाइगर था बिल्कुल इसके पास खड़ा था जंगल में। The tiger's green eyes glistened, और टाइगर की जो हरी हरी आंखें थीं वो चमकी। As he was the tiger cub, जब उसने इस छोटे से बच्चे को देखा उसने सोचा अरे मज़े आ गए, मैं तो इसे खा जाऊंगा, छोटा सा बच्चा है, इसको पकड़ के। अब ये तो बेचारा बहुत डर गया। The tiger cub was frightened, अब ये बहुत डर चुका था। He could not hide or run, ना तो ये भाग सकता था और ना दौड़ सकता था, क्योंकि वो बिल्कुल पास में खड़ा था ना वो टाइगर बड़ा वाला। He let the frog hop away, उसने उस मेढक को छोड़ दिया, जाने दिया, कूद, वो कूदता हुआ निकल गया। The tiger crept up closer to the little tiger cub, और वो बड़ा वाला जो टाइगर था वो इसको खाने के लिए इसके पास आ रहा था। But a roar filled the jungle. लेकिन तभी एक बहुत तेज दहाड़ने की आवाज़ आई जो पूरे जंगल में सुनाई दी। The roar of the mother tiger, और ये आवाज़ उसकी मम्मी की थी, इसकी माँ की थी। She faced the other tiger, जब उन्होंने एक दूसरा टाइगर देखा, एंड ही वेंट अवे, और वो भाग गया। The mother tiger like to roar, इसकी माँ दहाड़ना पसंद करती थी। ए लाउड, बहुत ज़ोर से, Big Tiger रोर, एक बहुत जैसे बड़े बड़े टाइगर दहाड़ते हैं वैसे दहाड़ती थी। To tell all the other animals in the jungle that she was there, वहाँ पूरे जंगल के जानवरों को बताने के लिए कि वो वहाँ पर थी। यह है all the other animals in, जो पूरे जंगल के जानवर होते थे वो उसकी आवाज़ को सुनकर the jungle kept far far away, दूर दूर भाग जाते थे। The tiger cub also like to roar, अब वो छोटा वाला बच्चा जो टाइगर कब था वो भी दहाड़ता पसंद करता था। A loud tiger cub roar, वो बहुत तेज एक चीता दहाड़ता वैसे, to tell all the other animals in the jungle that he was there, और ये बताने के लिए कि वो भी वहाँ था। वो छोटा बच्चा वो भी दहाड़ता था अपनी माँ की तरह सारे जंगल के जानवरों को डराने के लिए, लेकिन उससे कोई डरता तो था नहीं। But all the other animals in the jungle were not afraid at all, लेकिन जंगल के कोई भी जानवर उस बच्चे से डरते नहीं थे, क्योंकि छोटा सा था ना वो बच्चा, किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकता था और सारे जानवर जानते थे। एंड यहाँ पे but all the other animals in the jungle were not afraid at all and none of them run away, और जंगल का कोई भी जानवर भागता नहीं था। But there came a year, लेकिन एक साल बाद, when the small tiger cub was a full grown tiger, जब ये छोटा सा बच्चा पूरा जवान हो गया, he walked for miles alone, ये मीलों मीलों तक चलता था। Hunting for the game at night, रात को शिकार करता था। When he roared to tell all the animals, जब वो दहाड़ता था तो जो दूसरे जानवर थे इन द जंगल, जंगल के, दैट ही वाज देयर, जब उन्हें लगता था कि वो वहाँ था, all the other animals in the jungle kept far far away, तो जंगल के सारे जो दूसरे जानवर थे वो भाग जाते थे। And the great big tiger that had been a small tiger cub, अब ये एक बहुत बड़ा टाइगर बन चुका था जो कभी एक छोटा सा टाइगर कब हुआ करता था। Hearing his own loud roar, जब वो अपनी इतनी तेज दहाड़ सुनता था, स्माइल टू हिमसेल्फ, वो खुद मुस्कुराता था। A great big tiger smile, और ये जो स्माइल थी वो एक बहुत बड़े टाइगर की थी। मतलब वो छोटा सा बच्चा अब एक बहुत बड़ा टाइगर बन चुका था और पूरा जंगल उससे कांपता था। तो बच्चों, ये कहानी ये बताती है कि समय के साथ साथ हमारी जो ताकत है उसमें भी तरक्की होती है, बढ़ती है। हाँ, और जब हमारे पास ताकत आती है तो हम दुनिया का बड़े से बड़ा काम कर सकते हैं।